नमस्कार प्रिय विद्यार्थीगण, आज के वीडियो में आप सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम बेसिक हिंदी शुरू करने चल रहे हैं, जो कि रहेगा किसी भी क्लास के क्लास के बच्चे हों, क्लास सिक्स सेवन एट या इससे ऊपर के हों। तो सबसे पहले भाषा को लेते हैं और बेसिक हिंदी हम शुरू करने चल रहे हैं, व्याकरण शुरू करने चल रहे हैं और बेसिक हिंदी। तो सबसे पहले भाषा <clears throat> व्याकरण पढ़ेंगे तो सबसे पहले भाषा को लेते हैं, ठीक है। भाषा को सबसे पहले पढ़ेंगे व्याकरण में। तो भाषा भाषा शब्द जो है बना किससे है? भाषा बना है संस्कृत के भास धातु से बना है। भास धातु से, संस्कृत के भास धातु से भाषा शब्द बना है, ठीक है। तो भाषा शब्द का निर्माण किससे हुआ है? संस्कृत के भास धातु से हुआ है। तो भाषा की परिभाषा की बात अगर करें तो परिभाषा क्या हो सकती है भाषा की? तो परिभाषा देख लेते हैं, भाषा की परिभाषा। परिभाषा देखते हैं भाषा की, तो परिभाषा कहेंगे किसे? तो परिभाषा देख लेते हैं। तो भाषा वह सार्थक माध्यम है, भाषा वह सार्थक माध्यम है जिसके द्वारा जिसके द्वारा मनुष्य मनुष्य अपने विचारों का आदान प्रदान करता है, आदान प्रदान करता है, उसे क्या कहते हैं? भाषा कहते हैं। ठीक है, तो भाषा क्या है, भाषा की परिभाषा क्या हो सकती है? तो भाषा वह सार्थक माध्यम है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचारों का आदान प्रदान करता है। विचारों का आदान प्रदान का मतलब क्या हुआ? मनुष्य अपने विचारों या भाव एवं विचार का आदान प्रदान करता है। ऐसे ऐसे करेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। ठीक है, मनुष्य अपने भावों तथा विचारों का, अपने भावों तथा विचारों का विचारों का आदान प्रदान करता है। ठीक है, ये रहेगा तो सही रहेगा। भाषा वह सार्थक माध्यम, सार्थक का मतलब जिसका अर्थ होता है। भाषा ऐसा माध्यम है इसका कुछ न कुछ अर्थ होता है, जब बात करेंगे तो वो सार्थक होगा, निरर्थक नहीं होगा। ठीक है, जो कुछ भी हम बोलेंगे तो उसका कुछ न कुछ अर्थ होगा। सार्थक का मतलब जिसका कुछ अर्थ होता है, वह माध्यम, वह सार्थक माध्यम कहने का मतलब कोई ना कोई माध्यम है और सार्थक है, कहने का मतलब उसका कुछ कुछ न कुछ अर्थ होता है, जिसके द्वारा मनुष्य अपने भावों तथा विचारों का आदान प्रदान करता है। जैसे हम अपने भाव या विचार किसी से कुछ मतलब बताएं या और उस उसके द्वारा कुछ ग्रहण करें, कुछ वो कुछ बताए हम कुछ सीखें जाने, या हम कुछ बताएं वो जाने, तो यही आदान प्रदान इसी को कहते हैं। ठीक है, तो भाषा की परिभाषा यही है। भाषा वह सार्थक माध्यम है जिसके द्वारा मनुष्य अपने भावों तथा विचारों का आदान प्रदान करता है। ठीक है, तो उसे भाषा कहते हैं। अब देख लेते हैं भाषा के रूप। भाषा के रूप, भाषा के रूप देख लेते हैं। तो भाषा के रूप मुख्य रूप से तो दो ही रूप हैं। ठीक है, भाषा के दो रूप हैं, कौन कौन? पहला है मौखिक और दूसरा क्या है, लिखित है। और एक सांकेतिक भी कहीं कहीं मिलता है, लेकिन सांकेतिक भाषा को भाषा में नहीं गिना जाता है। भाषा विज्ञान की दृष्टि से भाषा में इसको नहीं गिना जाता है कि इसको जो सांकेतिक भाषा है।
ठीक है, भाषा विज्ञान की दृष्टि से सांकेतिक भाषा को भाषा नहीं माना गया है, इसलिए उसको हम नहीं ले रहे हैं। ठीक है, दो भाषा दो ही हैं, मौखिक और लिखित। कहीं कहीं सांकेतिक मिलता है, लेकिन सांकेतिक भाषा को भाषा विज्ञान की दृष्टि से भाषा नहीं माना गया है, इसलिए उसको छोड़ रहे हैं। तो मुख्य रूप से भाषा के दो रूप हैं, मौखिक और लिखित। ठीक है, जब हम अपने भाव एवं विचार बोलकर प्रकट करते हैं, कुछ भी बोल करके जब बातचीत करते हैं आपस में, तो ये मौखिक भाषा है। जो कुछ भी हम लिख करके भाषा का आदान प्रदान जब करेंगे, विचार विचारों का मतलब भाव और विचार का आदान प्रदान जब हम लिख कर करेंगे तो इसको लिखित भाषा कहेंगे। ठीक है, जैसे लिखित में हो जाएगा, जैसे हम किताब पढ़ते हैं, पेपर पढ़ते हैं, तो ये लिखित है, कोई ना कोई मतलब लिखा गया है, किसी के द्वारा लिखा गया है और कुछ न कुछ उसमें भाव और विचार हैं जो हम पढ़कर समझ रहे हैं। ठीक है, तो ये लिखित भाषा है। और मौखिक भाषा में आप आपस में जब बात करते हैं तो मौखिक भाषा इसको कह सकते हैं, कहेंगे इसको मौखिक भाषा। ठीक है, तो जो मौखिक भाषा है ये अस्थायी होता है, अस्थायी होता है। कौन? मौखिक भाषा। और लिखित भाषा अस्थायी होता है। ठीक है, अस्थायी और अस्थायी का मतलब यहाँ क्या हुआ? मौखिक भाषा अस्थायी कहने का मतलब जो कुछ हम बात करेंगे तुरंत जो हो जाएगा वही होगा। मौखिक भाषा का मतलब यह है, अस्थायी नहीं है। और लिखित भाषा जो है ये लिख दिए, जैसे बुक कोई ना कोई लिख दिया और ये अस्थायी हो गया, बहुत दिनों तक रखा जा सकता है इसको, अस्थायी है। ठीक है, यही हुआ इसका मतलब, मौखिक अस्थायी है और लिखित जो है अस्थायी है। ठीक है ना, तो यही था। और ज़्यादा दिनों तक सुरक्षित मौखिक में रखा जा सकता है या लिखित में, किस भाषा में कोई भी चीज़ सुरक्षित ज़्यादा दिनों तक रखा जा सकता है तो लिखित भाषा में। कोई भी अगर किताब हम लिख दिए तो ज़्यादा दिनों तक भाव एवं विचार सुरक्षित रख सकते हैं किसमें? लिखित भाषा में। मौखिक भाषा में सुरक्षित नहीं रखा जा सकता है। जो बात करेंगे तुरंत बात करेंगे, कुछ दिन के बाद वो नहीं रह जाएगा, तुरंत मतलब जो भी होगा तुरंत होगा। और ज़्यादा दिनों तक सुरक्षित लिखित भाषा रखा जा सकता है, लिखित भाषा ज़्यादा दिनों तक सुरक्षित रह सकता है। ठीक है, तो ये हुआ। इसको मिटाते हैं, इसके आगे देखते हैं।
भाषा के भेद देख लेते हैं। क्या देखते हैं? भाषा के भेद। तो भाषा के भेद बहुत सारे भेद हैं, निश्चित कोई नहीं, निश्चित नहीं है कि कितने भेद कह सकते हैं, ठीक है। बहुत भेद इसके हैं, लेकिन जो मुख्य भेद हैं उसी को हम लोग इसमें पढ़ने वाले हैं, ठीक है। जो मुख्य मुख्य हैं, जो मेन हैं, उसी को हम लोग देखेंगे। अगर भाषा के भेद की बात करें तो बहुत बहुत सारे हैं, ठीक है। तो जो मुख्य हैं उसको हम देख रहे हैं। तो मातृभाषा पहले देख रहे हैं। कौन सी भाषा? मातृभाषा। मातृभाषा को हम लोग देख रहे हैं। तो मातृभाषा में क्या हो जाएगा? बच्चा जन्म लेने के बाद लेने के बाद बच्चा जन्म लेने के बाद सबसे पहले सबसे पहले अपने माता पिता, घर परिवार घर परिवार तथा समाज से से जो कुछ भी सीखता है, समाज से जिस भाषा को सीखता है उसे क्या कहते हैं? मातृभाषा कहते हैं। मातृभाषा किसे कहते हैं? यहाँ घर नहीं रहेगा, सही रहेगा, ऐसे ठीक रहेगा। बच्चा जन्म लेने के बाद सबसे पहले अपने माता पिता अपने माता पिता से तथा अपने परिवार में, समाज में जो भाषा सीखता है वही क्या है, उसी को मातृभाषा कहते हैं। उसका मातृभाषा वही है, उसकी मातृभाषा वही है, ठीक है। जैसे कोई भी बच्चा जब जन्म लेता है तो अपने घर में सबसे पहले अपने माता पिता से कुछ न कुछ माता से सीखता है, ठीक है, उस, उनके घर में जो बोलने वाले रहते हैं सबसे पहले उन्हीं से सीखता है, माता से, पिता से, या परिवार में जो भी हैं उनसे, या इसके बाद परिवार में सीखने के बाद समाज में कुछ न कुछ सीखेगा। तो इसी को क्या कहते हैं? यही मातृभाषा है। ठीक है, यही क्या है? यही मातृभाषा है उनकी। समझ में आया ना? बच्चा जब जन्म लेता है तो सबसे पहले अपने परिवार में माता पिता से सबसे ज़्यादा सीखेगा। इसके बाद पहले तो माता से सीखेगा ज़्यादा, पिता से सीखेगा, इसके बाद परिवार में सीखेगा, फिर उसके बाद फिर समाज में सीखेगा। ये सब जहाँ से सीख रहा है यही मातृभाषा है इनकी। ठीक है, इसी को क्या कहते हैं? मातृभाषा इनकी है। ठीक है, तो इसी को इसी को मातृभाषा कहते हैं। तो बच्चे के मानसिक विकास के लिए, बच्चे के मानसिक विकास के लिए विकास के लिए बच्चे के मानसिक विकास के लिए मातृभाषा जो होती है, बच्चे के मानसिक विकास के लिए मातृभाषा सबसे महत्वपूर्ण होती है। किसी भी बच्चे के मानसिक विकास के लिए उनकी मातृभाषा सबसे महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि मानसिक विकास ज़्यादा बढ़िया से तभी हो पाएगा जब उनकी भाषा में, उनकी मातृभाषा में उन्हें सिखाया जाए तो ज़्यादा बढ़िया से सीखते हैं, मानसिक विकास ज़्यादा बढ़िया से हो पाता है। ठीक है, क्योंकि कोई भी बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा वही भाषा समझेगा जो बचपन से जिस भाषा का प्रयोग किया है, जो भाषा उसके घर में बोली गई है, बोली जाती थी, जिस भाषा से वो सीखा है, उसी भाषा में अगर उसको शिक्षा दी जाएगी तो ज़्यादा से ज़्यादा वो सीख पाएगा। ठीक है, तो बच्चे के मानसिक विकास के लिए मातृभाषा सबसे महत्वपूर्ण होती है। ठीक है, तो मातृभाषा समझ गए होंगे। मातृभाषा का मतलब वो भाषा होती है जब जन्म लेने के बाद बच्चा अपने माता पिता से जो सीखता है, जो भाषा मतलब अपने माता पिता से सीखता है, परिवार से सीखता है तथा समाज से सीखता है, तो यही भाषा इनकी क्या है? मातृभाषा है। तो मातृभाषा में अगर बच्चे के मानसिक विकास के लिए मातृभाषा सबसे ज़रूरी चीज़, सबसे ज़रूरी भाषा होती है। मतलब शिक्षा अगर उसको छोटे बच्चे को अगर पढ़ा रहे हैं तो अगर उनकी मातृभाषा में पढ़ाया जाए तो मानसिक विकास ज़्यादा बढ़िया से हो पाएगा। ठीक है, अगर मान लीजिए कोई बच्चा हिंदी बढ़िया से, हिंदी घर में उनके बोली जाती है तो अगर उनको अंग्रेजी में उनकी शिक्षा होगी तो उतना बढ़िया से नहीं, मानसिक विकास उतना बढ़िया नहीं हो पाएगा। मानसिक विकास तभी अच्छा हो पाएगा अगर बचपन से जब वो जन्म लिया है तभी से अगर अंग्रेजी अंग्रेजी भाषा बोल, बोली जा रही है उनके बीच में और अंग्रेजी शुरू से वो सीख सीख रहा है तो तब अंग्रेजी से उसका विकास बढ़िया होगा। अंग्रेजी पढ़ाएंगे तब बढ़िया सीख पाएगा। और हमारे मान मान लीजिए अपने घर में हिंदी बोली जा रही है और, और हिंदी भाषी व्यक्ति के बीच में अगर बच्चा रहा है तो वो हिंदी में ही बढ़िया सीख पाएगा और मानसिक विकास के लिए हिंदी ज़रूरी है, तब अंग्रेजी बढ़िया नहीं सीख पाएगा। ठीक है, सीख पाएगा लेकिन मानसिक विकास उतना बढ़िया नहीं हो पाएगा। तो मानसिक विकास के लिए उनकी मातृभाषा सबसे महत्वपूर्ण होती है। ठीक है, तो आगे चलते हैं। अब देखते हैं राष्ट्रभाषा। राष्ट्रभाषा किसे कहते हैं, तो राष्ट्रभाषा को देख लेते हैं। ठीक है, राष्ट्रभाषा को देखते हैं। तो जिस भाषा को भाषा को जिस भाषा को किसी राष्ट्र की, जिस भाषा को किसी राष्ट्र की अधिकांश जनसंख्या बोलती और समझती हो, समझती है, अधिकांश जनसंख्या बोलती और समझती है। जिस भाषा को किसी राष्ट्र की अधिकांश जनसंख्या बोलती और समझती है उसे उस राष्ट्र की राष्ट्रभाषा कहते हैं, राष्ट्रभाषा कहते हैं। ठीक है, राष्ट्रभाषा किसे कहते हैं? जिस भाषा को किसी राष्ट्र की अधिकांश जन जनसंख्या बोलती हो और समझती है, बोलती और समझती है, उस राष्ट्र की राष्ट्रभाषा कहते हैं उसे। ठीक है, उसे उस राष्ट्र की राष्ट्रभाषा कहते हैं। कहने मतलब जिस भाषा को किसी भी राष्ट्र में जिस भाषा को अधिकांश जनसंख्या बोलती है तथा अधिकांश जनसंख्या उसको समझती है तो उस राष्ट्र की राष्ट्रभाषा वही भाषा हो सकती है। ठीक है, जिस भाषा को किसी राष्ट्र की अधिकांश जनसंख्या द्वारा बोली जाती है और समझी जाती है तो उसे उस राष्ट्र की राष्ट्रभाषा कह कहते हैं। ठीक है, कह सकते हैं। भारत में चलिए भारतीय संविधान में संविधान में भारतीय संविधान में कहीं भी राष्ट्रभाषा का उल्लेख नहीं है, नहीं है। ठीक है, भारतीय संविधान में कहीं भी राष्ट्रभाषा का उल्लेख नहीं है। भारतीय संविधान में कहीं भी राष्ट्रभाषा का उल्लेख नहीं है, किंतु किंतु भारत की अधिकांश अधिकांश जनसंख्या द्वारा हिंदी बोली व समझी जाती है जाती है। ठीक है, किंतु भारत की अधिकांश जनसंख्या द्वारा हिंदी बोली व समझी जाती है।
अतः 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 स्वतः ही हिंदी भारत की अघोषित राष्ट्रभाषा है। ठीक है, तो देखिए, जिस भाषा को किसी राष्ट्र की अधिकांश जनसंख्या द्वारा बोली व समझी जाती है तो उसे उस राष्ट्र की राष्ट्रभाषा कहा जाता है। ठीक है, तो भारतीय संविधान में कहीं भी राष्ट्रभाषा का उल्लेख नहीं हुआ है। संविधान में, भारत का जो संविधान है इसमें राष्ट्रभाषा का उल्लेख कहीं भी नहीं है, किंतु भारत की अधिकांश जनसंख्या द्वारा हिंदी बोली व समझी जाती है। हिंदी जो है भारत में अधिकांश जनसंख्या द्वारा बोली जाती है और समझी जाती है, इसलिए क्या है, ये स्वतः ही भारत की अघोषित राष्ट्रभाषा है हिंदी। ठीक है, अतः स्वतः ही हिंदी भारत की अघोषित राष्ट्रभाषा है। ठीक है, भारत की राष्ट्रभाषा क्या है? हिंदी है, और संविधान में इसे घोषित नहीं किया गया, इसका उल्लेख ही नहीं है संविधान में। फिर भी अधिकांश जनसंख्या हिंदी का प्रयोग कर, मतलब करती है और समझती है हिंदी को, इसलिए इसको राष्ट्रभाषा माना जा सकता है, माना जाता है। ठीक है, लेकिन उल्लेख नहीं है, कहीं भी उल्लेख नहीं है कि ये राष्ट्रभाषा है, संविधान में इसका उल्लेख ही नहीं है। फिर भी इसका प्रयोग अधिकांश जनसंख्या द्वारा होती है, इसलिए इसको राष्ट्रभाषा कहा जाता है।